हाई दोस्तों आई ठीक हम आप सभी लोगों का स्वागत है पहले तो मैं आपको बता दूँ के बैग्राउंड में काफी सारी नॉइज आईगी तो उसे इग्नॉर कर दीजिगा आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मेरी नई बाइसिकल के बारे में जो सामने खड दीजिगा जाए है अलाग कि इस तरी की बाइसिकल आप अपने स्मार्टपोन की मदद से अपने घर में या फिर अपने आस पास भी देख सकते हैं और आप इसके साथ पोटो ले सकते हैं आप चाहे तो स्क्रीन रेकोर्ड करके वीडियो भी बना सकते हैं इस आप की सबसे और उसे बात मुझे ये लगी कि यहाँ पर हम साइकल को मडिफाय कर सकते हैं इसका color चेंज कर सकते हैं और भी कई तरे के part को चेंज कर सकते हैं और उससे भी बड़ी बात यह है कि यहाँ पर आपको first layer AR effect मेलती है आपको बताए होगा कि कई सारे AR effect ऐसी होथी जिसके अगर पीछे जाने की कोशिस करते हैं बट वहां पे आप नहीं जा पाते हैं जो भी अब्चेक्ट होता है वो आपके सामने ही रिएता है बट यहां पर आप उस AR effect के पीछे खड़े रह सकते हैं और यहां पर आपको बिलकुल बिलकुल बोले तो बिलकुल real effect मिलेगी तो दोस्तों अगर आप भी इस Agamant Reality Bicycle की मज़े लेना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को N-Tech दीखेगा, तो चलिए मैं आपका टाइम वेश नहीं करता हूँ, फटा-फटा हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और सबसे पहले आप इस वीडियो को देख पाएंगे, तो चलिए में वीडियो स्टार्ट करते हैं, मेरा नाव इरफांथ और आप देख रहे हैं i-Tech, तो सबसे पहले आपको एक आप इंस्टॉल करनी होगी, जिसकी लिंक पर आपको इस वीडियो के डिस्क्रप्स में वीडियो के एंड में दे दूगा, वाज एक डारेक आप इस आपको इंस्टॉल कर सकते हैं, आपको इंस्टॉल करनी के बाद जैसे आप ओपन करेंगे, इसका कलर चेंज कर सकते हैं, बहुत सारे आपको यहाँ पर आप्सेन मिल जाएंगे, आप हर तरह की जानकर इस बाइसिकल की ले सकते हैं, अगर आप इस बाइसिकल को एकमन रियालिटी यानि की AR में देखना चाहते हैं, तो सिम्पल है, आपको राइट साइट पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर AR का बटन है, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, तो आपके स्मार्ट पोन का बैक केमरा उपन हो जाएगा, और आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजाएगा, इसके बाद आपको फ्लोर को स्कैन करना है, लाइक कुछ इस तरह से, तो आप अच्छे से फ्लोर को स्कैन करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आपको ग्रीन कलर का टार्गेट दिखाए देगा, तो सिम्पल है, आप टैप कीजिए, और भूम, आपकी बाइसिकल यहाँ पर आजाएगी, अब यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान देना है सबसे पहले, यह एप उसी स्माटफोन में काम करती है, जिस स्माटफोन में Google Code सपोर्ट करता है, अगर आपके smartphone में Google Code support नहीं करता है तो यह app आपके smartphone में काम नहीं करेगी बट एक बार आप इस app को install करके देख लिजे साइध यह आपके smartphone में काम कर जाए दूसरी बात अगर आपके smartphone में यह app crash हो जाती है या फिर आपका device इस app को support नहीं करता तो आने वाले दिनों में यह app साइध अपडेट हो जाए और आपके smartphone में भी यह app काम कर जाए तो आसा लगता दोस्तों आपको पूरी तरीकी सब्सा चलिया होगा अगर यह वीडियो पसना आते हैं तो प्लीज जा लाइक कीजिगा